Hello everyone, welcome back to Pharmacy India Live. आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं D.Pharma 2nd year में हमारा जो सब्जेक्ट है Hospital and Clinical Pharmacy, उसमें आज हम चैप्टर नंबर 10 जो कि है पॉइजनिंग, उसके बेस्ट 10 MCQs को डिस्कस करेंगे जो आपके फाइनल एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, साथ ही साथ आपके एग्जिट एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दिए गए हैं हमारे साथ जुड़ने के वेरियस प्लेटफॉर्म्स के थ्रू, जैसे कि व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, तो इनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उनके माध्यम से फॉलो कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन हिट कर लीजिए। इसी तरीके की लेटेस्ट और अमेजिंग वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कहता है which one of these is an ingredient to universal antidote. अब जो हमारा यूनिवर्सल एंटीडोट माना जाता है उसमें से कौन सा इंग्रेडिएंट है? तो वो कैल्शियम कार्बोनेट है, या फिर वो पोटेशियम परमैंगनेट है, या वो एक्टिवेटेड कार्बन है, या फिर वो शुगर है। और सही आंसर है एक्टिवेटेड कार्बन। अब जो आपका ये एक्टिवेटेड कार्बन होता है इसको हम जो है एक्टिवेटेड चारकोल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और सबसे ज्यादा ये जो है एक यूज किया जाता है यूनिवर्सल एंटीडोट के नाम से, ठीक है। और इसे हम जो है यूज करते हैं कि जब ये बेसिकली जो टॉक्सिन्स हैं जो हमारे गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में चले जाते हैं, यानी कि जो आपका डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है, ठीक है, उसके अंदर जब बेसिकली टॉक्सिन्स यानी कि जो आपके जहरीले पदार्थ होते हैं वो हमारी बॉडी के अंदर चला जाए, टॉक्सिन है तो यानी कि जहर ही फैलेगा, उसी के लिए एंटीडोट का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो जब ये आपके जीआई ट्रैक्ट में जाता है तो वहां से उसको एब्जॉर्ब करने में मदद करता है, और जो ब्लड स्ट्रीम में वो हमारा जो आपका ये जहर है, टॉक्सिन्स है, ये ब्लड स्ट्रीम्स में ना फैले उससे बचाने का भी कार्य करता है, ठीक है। साथ ही साथ जो एक्टिवेटेड कार्बन है आपके लार्ज सरफेस एरिया पे जो है बेसिकली ये होता है और अपनी इतनी क्षमता रखता है कि ये जो है दूसरे जो सब्सटेंसेस होते हैं उनको ट्रैप कर सकता है, जिसकी वजह से इमरजेंसी ट्रीटमेंट के तौर पे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं कुछ पॉइजनिंग कंडीशंस में, जहां पे एक स्पेसिफिक टॉक्सिक एजेंट अगर किसी के अंदर चला गया है, वो अननोन है, तो उसके लिए आप इस यूनिवर्सल एंटीडोट को यूज कर सकते हैं, एक्टिवेटेड कार्बन को, जिसे एक्टिवेटेड चारकोल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है substance which neutralizes the effect of poison is, जो पॉइजन के इफेक्ट को, उसके प्रभाव को न्यूट्रल कर दे, न्यूट्रलाइज कर दे, ठीक है, तो उसे क्या कहेंगे? उसे एगोनिस्ट कहेंगे, एंटीडोट कहेंगे या एंटागोनिस्ट कहेंगे या फिर नन ऑफ द अबव, ये यहाँ पर कुछ नहीं है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन सिर्फ आपका एंटीडोट है और सही आंसर जो है वो है आपका एंटीडोट, यानी कि जो एंटीडोट होता है वही आपके पॉइजन यानी कि जो जहर है उसके असर को कम करता है या फिर खत्म कर देता है, न्यूट्रलाइज कर देता है, वो आपका एंटीडोट ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है neurolytic poisons are, neurolytic poisons क्या होते हैं? नक्स वोमिका, क्लोरोफॉर्म या फिर कोनियम है, ठीक है, या फिर आर्सेनिक, ब्रोमाइड, स्नेक वेनम है, या फिर कार्बोक्सिलिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड और अल्कोहल है, या फिर अल्कोहल है, नक्स वोमिका है और मरकरी है। और जो सही आंसर है वो है नक्स वोमिका, क्लोरोफॉर्म और कोनियम, ये आपके न्यूरोलाइटिक पॉइजन्स कहलाते हैं, ठीक है। ये जो सब्सटेंस है जैसे कि नक्स वोमिका है तो इसके अंदर स्ट्रिक्निन होता है जो कि एक न्यूरोटॉक्सिन प्रॉपर्टी शो करेगा, जो कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम के ऊपर जो प्रभाव पड़ता है उसको कम करने में मदद करता है। नेक्स्ट है क्लोरोफॉर्म। अगर इसकी हिस्टोरिकली बात की जाए तो ये एक एनेस्थेटिक के तौर पे यूज किया जाता है और इसके न्यूरोटॉक्सिक इफेक्ट्स भी होते हैं हाई डोजेज में। और लास्ट है आपका कोनियम, इसके अंदर कोनिन होता है जो एक न्यूरोटॉक्सिन माना जाता है और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को अफेक्ट कर सकता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which type of antidote is used when the nature of ingested poison is not known. किस टाइप का एंटीडोट इस्तेमाल किया जाएगा जब हमें बेसिकली उस पर्टिकुलर पॉइजन का जहर का पता ही नहीं है? तो केमिकल एंटीडोट यूज करेंगे या फिजिकल एंटीडोट यूज करेंगे या फिजियोलॉजिकल एंटीडोट यूज करेंगे या यूनिवर्सल एंटीडोट यूज करेंगे। और सही आंसर है यूनिवर्सल एंटीडोट यूज करेंगे। जब हमें जहर का पता नहीं होता तब यूनिवर्सल एंटीडोट यूज किया जाता है। अब एक्टिवेटेड चारकोल आपका यूनिवर्सल माना जाता है, क्या माना जाता है? यूनिवर्सल एंटीडोट माना जाता है एक्टिवेटेड चारकोल या कार्बन। जब हमें जहर का पता नहीं होता है तो जो आपका डाइजेस्टिव ट्रैक है या गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है तो उसमें जो जहर का असर होता है, जहर होता है यानी कि पॉइजन, टॉक्सिन, तो उसको एब्जॉर्ब करता है, आपके जीआई ट्रैक्ट को बचाएगा, ब्लड स्ट्रीम के अंदर जहर ना फैले, टॉक्सिसिटी ना प्रोड्यूस हो, उसका बचा, उससे भी बचाव करता है। आप D.Pharma 2nd year में हैं, जब एग्जाम्स की प्रिपरेशन करनी होती है, चाहे सेशनल एग्जाम्स हो या हमारे फाइनल ईयर के एग्जाम्स हो, तो उसके लिए बेसिकली हमें मॉडल पेपर्स की रिक्वायरमेंट होती है। Pharmacy India Live लेकर के आया है 6 सेट के मॉड्यूल्स मॉडल पेपर्स के D.Pharma 2nd year के लिए, जो कि आपके D.Pharma 2nd year में 6 सब्जेक्ट हैं, हर सब्जेक्ट का एक मॉड्यूल है और हर मॉड्यूल के अंदर आपको 3 सेट का पेपर मिलेगा, जिसको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में हल किया गया है, यानी कि सॉल्व किया गया है। तो जो परेशानी आती है पढ़ते वक्त, चाहे इंग्लिश से या हिंदी से, वो भी दूर हो जाएगी क्योंकि दोनों लैंग्वेजेस में सॉल्व किए गए हैं। इसको ऑर्डर करने के लिए Pharmacy India mobile app download कीजिए, गूगल प्ले स्टोर से, उसके माध्यम से ऑर्डर कर सकते हैं। और व्हाट्सएप का लिंक भी दिया गया है आपको डिस्क्रिप्शन में, उसके माध्यम से भी आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है naloxone is used in the poisoning of. Naloxone किसकी पॉइजनिंग में यूज होता है? बार्बिचुरेट की, मॉर्फिन की, कोकेन की या अल्कोहल की? और सही आंसर है मॉर्फिन। जब मॉर्फिन की टॉक्सिसिटी हो जाती है, बॉडी के अंदर पॉइजनिंग हो जाती है, तब नेलोक्सोन यूज किया जाता है। नेलोक्सोन आपका ओपियोइड रिसेप्टर माना जाता है, ओपियोइड रिसेप्टर एंटागोनिस्ट माना जाता है। मतलब कि ये जो है, जो भी एक ओपियोइड्स होते हैं, ठीक है, जब उनका जो है प्रभाव होता है बॉडी में तो उसको रिवर्स करने में काम करता है, जो कि आगे जाके ओपियोइड रिसेप्टर जो होते हैं हमारे ब्रेन में, ठीक है। और साथ ही साथ मैं बात करूं तो जो कुछ ड्रग्स हैं हमारी, जैसे मॉर्फिन हुई एटसेट्रा, तो इनके प्रभाव को रोकने में मदद करता है, उनकी टॉक्सिसिटी बॉडी के अंदर नहीं बनने देता। और सबसे ज्यादा एक ये जो है बेसिकली एंटीडोट के तौर पे जब मॉर्फिन की टॉक्सिसिटी बॉडी में होती है तो उसके लिए काउंटरैक्ट के लिए इसी को ही यूज किया जाता है, नेलोक्सोन को। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है given the following are the composition of universal antidote except. अब यहां पे आपको एंटीडोट, जो यूनिवर्सल एंटीडोट है उसका कॉम्पोजिशन दिया गया है, लेकिन एक चीज नहीं होती, तो वो टैनिक एसिड नहीं होता है, या एक्टिवेटेड चारकोल, या मैग्नीशियम ऑक्साइड, या फिर क्लोराइड। और जो सही आंसर है वो है आपका क्लोराइड। क्लोराइड को हम जो है बेसिकली यूनिवर्सल एंटीडोट के अंदर इस्तेमाल नहीं करते हैं। अब एक्टिवेटेड चारकोल आपका जो टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस हो रही होती है जहर की वजह से, तो जीआई ट्रैक्ट में ना फैले और ब्लड स्ट्रीम में ना फैले, उसको एब्जॉर्ब करने में मदद करता है। टैनिक एसिड की बात करें, कभी कभार इसे हम यूनिवर्सल एंटीडोट में ले लेते हैं क्योंकि ये कुछ टॉक्सिन से जाके जो है बाइंड हो जाता है और जो उनका एब्जॉर्प्शन है उसको कम करेगा, उसको डिक्रीज करेगा। अगर बात करूं मैग्नीशियम ऑक्साइड की, तो ये अल्कली होता है जिसे एसिड्स को न्यूट्रलाइज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कुछ केसेस में इसे एसिडिक पॉइजन्स के काउंटरैक्ट के लिए यूज करते हैं, जब एसिड की वजह से पॉइजनिंग हो रही होती है तो वहां पर इसको यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which one of these is used as antidote for heparin. Heparin के लिए कौन सा एंटीडोट इस्तेमाल होगा? प्रोटामीन सल्फेट या फिर वारफारिन या फिर बाल या फिर ग्लिसराइल ट्राइनाइट्रेट। और जो सही आंसर है वो है प्रोटामीन सल्फेट। अब अगर मैं बात करूं जो प्रोटामीन सल्फेट है ये आपका पॉजिटिवली चार्ज्ड मॉलिक्यूल होता है जो कि आपका बाइंड होगा और साथ ही साथ ये न्यूट्रलाइज करेगा एंटीकोएगुलेंट इफेक्ट्स को हेपेरिन के, ठीक है। और एक स्टेबल कॉम्प्लेक्स वहां पर बनना स्टार्ट होगा हेपेरिन के साथ में, जिसकी वजह से जो आपके कुछ पॉइजनिंग बॉडी के अंदर हो रही होगी हेपेरिन की वजह से वो कम होगी और उसके जो कुछ दुष्प्रभाव होंगे तो वो भी रिवर्स हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है An antidote for lead poisoning. Lead poisoning के लिए एंटीडोट कौन सा है? बाल है, नेलोक्सोन है, ईडीटीए है या एट्रोपिन है? और जो सही आंसर कहता है वो है आपका ईडीटीए, यानी कि जो आपका इथाइलिन डायमाइन टेट्राएसिटिक एसिड होता है एक चिलेटिंग एजेंट होता है जो स्टेबल कॉम्प्लेक्सेस फॉर्म करेगा हैवी मेटल्स के साथ, जैसे कि आपका लेड हुआ, ठीक है। और क्या काम करेगा, जब हमारे यूरिन होता है, हमारी बॉडी के अंदर जब टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस होने लगती है, तो जब हम बेसिकली ईडीटीए को लेते हैं तो क्या होगा, यूरिन के रास्ते, यानी कि हमारा जब यूरिनेशन के लिए जाते हैं तो उसके थ्रू जो है जो पॉइजन पॉइजनिंग हो गई है, जहर फैल गया, टॉक्सिसिटी हो गई है, वो हमारी बॉडी से बाहर आ जाती है यूरिन के थ्रू, ठीक है। साथ ही साथ जो चिलेशन थेरेपी है ईडीटीए की वो काफी यूज की जाती है जब लेड पॉइजनिंग होती है, उसको कम करने के लिए, लेड की अमाउंट को बॉडी के अंदर से रिड्यूस करने के लिए, और यूरिन के थ्रू वो बाहर आ जाती है, जिससे आगे जाके और टॉक्सिसिटी ना फैले। आप डी फार्मा nd year में हैं तो Pharmacy India Live लेकर के आया है डी फार्मा nd year के बच्चों के लिए मास्टर नोट्स, जो कि आपको छह सेट के मॉड्यूल्स में मिलेंगे। आपके छह के छह subjects pharmacology, HCP, biochemistry, therapeutics, CPM और लॉ एंड एथिक्स, इनके आपको मास्टर नोट्स मिल जाएँगे जो पीसीआई के लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाए गए हैं। हर एक टॉपिक को इसके अंदर एक्सप्लेन किया गया है बहुत ही इजी और सरल भाषा में। इसको लेने के लिए डाउनलोड कीजिए Pharmacy India mobile app Google Play Store से, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। साथ ही साथ आप इन दो नंबर्स के माध्यम से भी इनको ऑर्डर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which type of antidote is used when the nature of ingested poison is not known. देखो फिर से जो है हमारा क्वेश्चन जो है इस बार घुमा के पूछ लिया गया है ना, इसमें बेसिकली क्वेश्चन ही ये कह रहा है कि कौन से टाइप का एंटीडोट हम इस्तेमाल करते हैं जब शरीर के अंदर जब जहर फैल गया, टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस हो रही है और उस जहर का, उस पॉइजन का हमें पता नहीं है। तो chemical antidote, physical antidote, physiological antidote या यूनिवर्सल एंटीडोट। जानते ही हैं कि यूनिवर्सल एंटीडोट इस्तेमाल होगा जिसमें सबसे ज्यादा हम एक्टिवेटेड चारकोल को इस्तेमाल करते हैं, जो कि आपकी बॉडी के अंदर से पॉइजनिंग यानी कि टॉक्सिसिटी को निकालने का काम करता है। जो आपकी जीआई ट्रैक्ट है या कहूं मैं कि डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो होता है उसका बचाव करेगा कि उसके अंदर किसी तरीके की टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस ना हो और ब्लड स्ट्रीम के अंदर जहर ना फैले, उससे भी बचाता है। लास्ट क्वेश्चन कहता है the drug use to treat alcoholism is. अब जो अल्कोहलिज्म हो गया है किसी के अंदर तो कौन से ड्रग का इस्तेमाल होगा उसको ठीक करने के लिए? फॉलिक एसिड का, नल्ट्रेक्सोन का, लार्जक लार्जेक्टाइल का या फिर ऑल ऑफ दीज। और जो सही आंसर है वो है नेल्ट्रेक्सोन। नेल्ट्रेक्सोन ड्रग को हम इस्तेमाल करते हैं अल्कोहलिज्म को ठीक करने के लिए।
अब जो बच्चा लोग आपका ड्रग यूज किया जा रहा है अल्कोहलिज्म के लिए, ठीक है, जो आपको ऑप्शंस दिए गए वो इतने एज सच अप्रोप्रिएट नहीं है, लेकिन फिर भी अगर हम बात करें कि जो हमारा ट्रीटमेंट हो सकता है तो उसमें जो कुछ ड्रग ऑफ चॉइस होती है, डाइसल्फिराम होती है, साथ ही साथ नेल्ट्रेक्सोन होती है और हमारी जो अकेम्प्रोसेट होती है, ये ड्रग जो है मोस्टली दी जाती हैं, ठीक है, जब बेसिकली बॉडी के अंदर जो है अल्कोहलिज्म ज्यादा हो जाता है उसको ठीक करने के लिए, ठीक है। तो आज के इस सेशन में हमने चैप्टर नंबर 10 जो कि था पॉइजनिंग एंड इट्स एंटीडोट्स, उसके बेस्ट 10 MCQs को डिस्कस किया जो आपके फाइनल एग्जाम और साथ ही साथ जो आपका एग्जिट एग्जाम होगा इस साल से पीसीआई के द्वारा, ठीक है, तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। आप हमें वेरियस प्लेटफॉर्म्स के थ्रू फॉलो कर सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए Pharmacy India live YouTube channel, WhatsApp number 9389516306 save कर सकते हैं और DPINDIA कैपिटल लेटर्स में टाइप करके भेज दीजिए। सामने स्क्रीन पे आपको क्यूआर कोड विजिबल है, इसको स्कैन करके टेलीग्राम के थ्रू जुड़ जाएंगे। साथ ही साथ आपको इन सभी के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिए गए हैं, उनके माध्यम से भी फॉलो कर सकते हैं और आपको लेटेस्ट DPHARMA अपडेट्स मिलते रहेंगे। साथ ही साथ एग्जिट एग्जाम से संबंधित हर एक जानकारी आपको प्राप्त होती रहेगी। इसी तरीके की मोर अमेजिंग वीडियोस के लिए बने रहिए Pharmacy India Live के साथ।